अब तक हमने आपको बताया कि कैसे आप हाइट एंड इस्टेंज की कोस्टन को रेस्टो मेथड से सोल कर सकते हो अगर हमने सभी कोस्टन को एनलाइज करते वे इसके डिरेक्ट ट्रिक भी बनाई है ताकि एकजाम आपका टाइम बचे आपको पता है ठीटा वन और ठीटा कोस्टन में ये डिस्टेंस गिवन रहती है ए और बी के बिच वन और हाइट पुछी रहती है तो डिरेक्ट अगर ये डी है अगर पहला एंगर थर्टी है दूसरा 60 है तो हाइट का डिरेक्ट फर्मुला है डी बाई टू मल्टिपलाई बाई रूट थ्री सेकिंड अगर थिटा 1, 30 है थिटा 2, 45 है तो डी को रूट 3, 1 से डिवाइड कर देना हाइट आजाएगी डिरेक्ट तीसरा कोस्टन तो 45 और 60 गीवन है तो हाइट और ये बाई रूट 3, रहेंगे च्यार चीज़ें आपको याद रहेंगी तो आपका question easily हो जाएगा there are two more questions now see the most wanted question of SSC that SSC target every time alpha और beta are the complementary angle complementary और पूरक अंगल क्या होते हैं अगर उनका जोड कितना हो 90 supplementary क्या होते हैं उनका जोड कितना हो 180 इस पर two type के question बनते हैं diagram number one diagram number two answer is same height is equal to root a b but star mark condition क्या है a b जो point की है distance foot से होनी चाहिए और b भी कहां से होनी चाहिए तो height का formula क्या जाएगा root a b और alpha और beta क्या होने चाहिए complementary इस परकार second diagram में देखेंगे आप alpha और beta क्या होने चाहिए complementary दोनों का जोड कितना 90 और d क्या हो जाए रूट एक्स वाई अब SSC चलाकी की SSC ने एक बार question आया उसने इसको आठ दे दिया और इसको 10 तो height पुछल और दौनों एंगल क्या दे दिया complementary तो बच्चों ने लिख दिया root से यह भी option में था रॉंग अभी बताया a और b कहां से foot से distance यह तो 8 हो जाएगे तो दूसरी कितनी हो जाएगी 10 और 8 18 तो answer क्या आएगा 8 multiply by 18 root answer is 12 hope you understand it